बारतिये खिलाडियों के प्रदर्शन को और बहतर बनाने के लिए और उनके फिटनेस को और अच्छा करने के लिए स्पोर्ट्स अथारिटी और इंडिया द्वारा दिली के ज्वारला नहरू स्टेडियम में एक फिटनेस सेंटर का आज उधगातन किया गया ये फिटनेस सेंटर आधुनिक सुविधाओं से पूरी तरह लैस है तो आईए आपको दिखाते हैं इसके उधगातन समारों के कुछ अंच भारत के सर्वोत्तम खेल पूरसकार, अर्जोन अवार्ड्स, द्रोनाचारे अवार्ड्स और राजीव कांधी खेल रत्न पूरसकार से सम्मानित खिलाडियों और कोचेस का जमगट लगा आज राजधानी दिल्ली के नहरू स्टेडियम में मौका था स्पोर्ट्स अथारटी अफ इंडिया द्वारा भारतिय खिलाडियों को और बहतर सुविधाएं देने के अंतरगत शुरू किये जाने वाले मौडरन फिटनेस सेंटर के उदखाटन का उद्गाटन की रस्ल Sports Authority of India के डारेक्टर जनरल श्री रत्न पी वातल ने अधा की इस फिटनेस सेंटर में इस्तिमाल होने वाली मशीन्स टेक्नो जिम नाम की एक विदेशी कंपनी से मंगवाई गई है ये वही कंपनी है जिनकी मशीने सिडने और एथिन्स में हुए उलेंपिक्स में और मेल्वन में हुए कॉमनवेल्ट गेम्स में भी इस्तिमाल की गई थी ये देखिए ये एक डिमांड आ रहा था हमको अपने इंटरनाशनल लेवल स्पोर्ट्समें से के फिजिकल कंडिशनिंग और फिजिकल फिटनेस के लिए हमारे जो सेंटर्स हैं पट्याला में बैंगलोर में कलकते में और बहुत सारे अधर सेंटर्स के अंदर के एक तो अउट्डेटेड समान था उसके अंदर इनकी फिटनेस ठीक नहीं हो पा रही थी बलकि कुछ इंटरनेशनल स्पोर्ट्समें थे जिनकी तरफ से डिमांड आया था कि या तो यहां लगाया जाया नहीं तो कई लोग यह बाहर जाके भी ट्रेनिंग कर रहे थे इन ही तरह के सिस्टम्स के उपर तो हम लोग ने इसके उपर चर्चा की इंटर्नली और सारे अर्जून अवाडीज और टॉप लेवल स्पोर्ट्समें के उनके साथ उनसे मशुरा करके डिसाइड किया गया कि इस तरह का टॉप आप अफ दॉलाइन स्पोर्ट्स इस तरह के सेंटर शुरू हो गए हैं जिसके हमारे इंटरनेशनल लेवल स्पोर्ट्समें इस्तमाल कर रहे हैं इस मौके पर स्पोर्ट्स अथारिटी और इंडिया के सेकरेटरी बीके सिनहा भी मौजूद थे कि यह अपने आप में एक बहुत ही यूनिक चीज दिल्ली के किसी भी स्पोर्ट्समें के लिए हैं दूसरी खासियत यह है कि वर्ल्ड के जो भी दूसरे टॉप कंट्रीज यहां ओलंपिक आशिंग गेम्स होते हैं वो इन एक्सराइजर करते हैं इन एक्सराइजर करते हैं इन एक्सराइजर करने की स्टाइस्टिक्स की पावर है जो आप करते हैं नॉमल एक एक्सराइजर में आप सब एक्सराइज करते हैं वापस आते हैं ये एक्सरसाइजेस ऐसी हैं जो आपके एक्सरसाइजेस को प्लान करते हैं आपको बॉड़ी के किस मसल के लिए क्या एक्सरसाइज करना चाहिए ये इंबिल्ड प्रोग्राम ये खुद बताता है और टॉप अपड़ लाइन आज के तारिक वे एथिंस ओलम्पिक ले लिजे सिड्नी ओलम्पिक ले लिजे बुसान एशन गीप से लिजे मेलबन ले लिजे हर जगा इन मशीन्स को यूज किया गया यह इसकी बड़े बहुत बड़ी खास है यह जब अधिन्स इंटर दिली में खुला है मिसे पहले बैंगलोर में ट्रेंडिंग कर रहे थे और भाहां पे इसी प्रकार का फिट्नेस सेंटर सा तो पहले जब हम फिजिकल ट्रेंग करते थे फील्ड में तो काफी बहाने मारते थे कि हमें नहीं करने जाना पर फिट्ने के लिए और यावर्ड सिरफ मेरी महनत की वज़े से नहीं मिल रहा है और सारे उन लोगों के लिए है जिनों मुझे सपोर्ट किया मेरे माता-पिता, Indian Airlines Sports Authority of India, Authority of Andhra Pradesh, National Federation, सब के बहाफ पे मैं यह लेना चाहूंगा और जिनों मुझे काफी सपोर्ट किया Shrikha Tandon, I'm getting the Arjun Award for Swimming, really excited about getting this award because for me it's a recognition of all the hard work and support that I've put in my coach, my family and my friends and everybody around me who supported me over the last 14 years and getting it from the president is gonna be just a bonus because well he's such a great personality so it's gonna feel really really good tomorrow लगता है कि भारत के स्टार बॉक्सर अखिल को अपनी मन पसंद जगा मिल गई है और वो exercise कर रहे हैं अपनी मन पसंद मशीन पे, अखिल कैसा लग रहा है इन मशीनों पे काम करें बहुत उच्छा है, इससे fitness हो गया रहा और ज़्यादा इंप्रूमेंट होगी प्लेयर्स क क्या लगता है कि कितना फाइदा पहुचा सकती है आने वाले इवेंट्स में इस तरीके की टेक्नीक्स अगर यूज करते हैं हम fitness के लिए तो आने वाद समय बताएगा कितना फाइदा पहुचा रही हैं लेकिन मुझे में देगी काफी improvement होगी इससे अपने Commonwealth Games में गोल्ड मेडल जीता, South Asian Games में गोल्ड मेडल जीता तो आगे की तैयारियों के लिए कुछ खास इसके लावा मैचाता हूं में रुकूना में चलता है रहूं है जीता हूं दो जार दस कॉनरत गेम्स भी खेलना है इंडिया में हुगा I am Samidh, I am getting the virgin award for table tennis and I think president के हाद से virgin award लेना एक बहुत बड़ी बात है It's a kind of recognition or appreciation जो हम सभी खिलारी को और ज्यादा motivate करेगा और especially मुझे बहुत motivate करेगा और आगे और ज्यादा मैनत करने के लिए और बहुत ज्यादा उत्सा है और मुझे बड़ी बहुत ज्यादा उत्सा है और मुझे बड़ी बारी खुशी है कि हम राश्पति मोदे के आथों से यह award लेंगे और अमारे उपर और अधिक जुम्यवारियां बढ़ गई हैं आने वाले समय में आने वाले उलम्पिके मेडल जीतने का पूरा प्रयास करेंगे कोचीज और किनाड़ी भी इन मशीनों पर एक्सेसाइज कर बेहद उत्साहित नजर आए कोचीज अरगज में आने यहाऊज में आथ हैं ढर आए कर दो कर दो तो देखा आपने कितनी अच्छी सुविधाओं से लेस है ये फिटनेस सेंटर उम्मीद करते हैं कि साई ने जो कोशिश की है भारती खिलाडियों की फिटनेस को और इंप्रूब करने की उसमें वो जरूर सपन होंगे और भारती खिलाड़ी इसका फायदा उठा पाएंगे और ज्यादा से ज्यादा मैडल्स हासिल करेंगे और साथ ही हम आपको याद दिला दें कि कल शाम साड़े चार बजे हम आपको दिखाएंगे सीधा प्रसारन राष्टपती भवन से खेलों के सबसे बड़े पुरसारों के वित्रन समारों का सीधा प्रसारन जिसमें राजीव गांदी खेल रतन पुरसार, अर्जुन अवोड और भुरुनाचारे अवोड शामिल हैं इनका सीधा प्रसारन आप देख पाएंगे 29 अगस्ट शाम साड़े चार बजे डीरी स्पोर्ट्स पर अब दीजी हमें इजाजत नमस्कार